RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण का पाठ ग्यारह क्रिया का शेष भाग पढ़ेंगे। पिछली वीडियो में हमने क्रिया क्या होती है, क्रिया कितने प्रकार की होती है, क्रिया की परिभाषा पढ़ी थी। अब हम पढ़ते हैं कर्म की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। आइए सबसे पहले पढ़ते हैं सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्या होती है? किसान खेत जोत रहा है, सर्वेश विद्यालय जाता है, सुरेंद्र पुस्तक पढ़ता है, माताजी भोजन बना रही हैं। उपरोक्त वाक्यों में खेत, विद्यालय, पुस्तक, भोजन शब्द कर्म है तथा जोत रहा है, जाता है, पढ़ता है, बना रही हैं, क्रिया है। इन सभी क्रियाओं के कर्म हैं, इसलिए ये सकर्मक क्रियाएँ हैं। इन सभी क्रियाओं के क्या हैं? कर्म हैं, इसलिए यह सकर्मक क्रियाएँ हैं। सकर्मक क्रिया की परिभाषा देखते हैं क्या होती है। जहां क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। इसकी पहचान क्या है? कोई क्रिया सकर्मक है या नहीं, इसे पहचानना सरल है। क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर प्रश्न करें। जैसे सर्वेश विद्यालय जाता है, सर्वेश कहाँ जाता है। हमने अगर इसकी पहचान क्या है सकर्मक क्रिया की, यदि हम इसे पहचानना चाहते हैं तो यह पहचानना बहुत सरल है। किस प्रकार? क्योंकि क्रिया से पहले हम क्या, कहाँ और किसे अगर लगाकर प्रश्न करते हैं तो हमें उसका उत्तर मिल जाता है। जब यदि हमें उसका उत्तर मिल जाता है तो वह सकर्मक क्रिया होती है। यहाँ पर एक उदाहरण देखते हैं, सर्वेश विद्यालय जाता है। यहाँ पर यदि हम जाता है क्रिया है, इससे पहले हम कुछ कोई शब्द लगा देते हैं, प्रश्नवाचक लगा देते हैं, जैसे क्या, कहाँ, किसे, इनमें से कोई शब्द लगाते हैं तो हमें उसका उत्तर मिल जाता है। तो यह सकर्मक क्रिया है। जैसे सर्वेश विद्यालय जाता है, सर्वेश कहाँ जाता है, तो सर्वेश कहाँ जाता है, सर्वेश विद्यालय जाता है। तो उत्तर प्राप्त हुआ विद्यालय। इसका अभिप्राय है कि यह सकर्मक क्रिया है। कुछ सकर्मक क्रियाएं कौन-कौन सी हैं? जैसे पढ़ना, पीना, देखना, लिखना, काटना, तोड़ना, लेना, देना, उठाना, बनाना आदि।
अकर्मक क्रिया क्या होती है? अकर्मक क्रिया, उमंग हंसता है, पीयूष लिखता है, अभिनव सोता है, दिनेश नहाता है। उपरोक्त वाक्यों में हंसता है, लिखता है, सोता है, नहाता है क्रिया शब्द हैं। इनके कर्म नहीं हैं, इसलिए ये अकर्मक क्रियाएँ हैं। यहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा पड़ रहा है। यह जो उपरोक्त वाक्य दिए गए हैं, इसमें कोई भी कर्म नहीं है। इन इन वाक्य में कोई भी कर्म नहीं हो रहा है, इसीलिए यह अकर्मक क्रियाएँ हैं। और यहाँ पर क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है। जो क्रिया का फल है वह किस पे पड़ रहा है? कर्ता पर जो काम कर रहा है। इसकी परिभाषा क्या होगी? जहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़े वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। यहाँ क्रिया का फल जो है वह कर्ता पर अगर पड़ता है तो वह अकर्मक क्रिया होती है। इसकी क्या पहचान है? जैसे हमने आपको बताया था सकर्मक क्रिया में हम प्रश्न लगा देते हैं क्या, कहाँ, किसे, तो अगर हमें उसका उत्तर मिल जाता है तो वह सकर्मक क्रिया होती है। और इसमें क्या है, यदि हम क्या, कहाँ, किसे लगा देते हैं तो हमें उसका उत्तर नहीं मिलता है। आइए इसकी पहचान देखते हैं। अकर्मक क्रिया की पहचान करने के लिए क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर प्रश्न करते हैं। जैसे पीयूष लिखता है, तो पीयूष क्या लिखता है, इसमें हमें उत्तर प्राप्त नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि पीयूष लिखता है। तो यदि हम प्रश्नवाचक शब्द लगाते हैं पीयूष क्या लिखता है, तो हमें इसका उत्तर नहीं मिल रहा है। उत्तर क्या प्राप्त हुआ? पता नहीं क्या लिखता है। प्रश्न का उत्तर नहीं में मिला। इसीलिए इसका अभिप्राय ये है कि यह इसका जो क्रिया का कर्म नहीं है, यह जो क्रिया हो रही है इसका कोई भी कर्म नहीं है, इसलिए यह अकर्मक क्रिया है। कुछ अकर्मक क्रियाएं कौन-कौन सी हैं? जैसे आना, जाना, सोना, जागना, उठना, बैठना, चलना, निकलना, हंसना, होना आदि। आइए एक बार अध्याय को दोहरा लेते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। क्रिया दो प्रकार की होती है, अपने आप होने वाली क्रिया, की जाने वाली क्रिया। रचना या कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं का कर्म होता है वे सकर्मक क्रियाएं कहलाती हैं और जिन क्रियाओं का कर्म नहीं होता वे अकर्मक क्रियाएं कहलाती हैं।
तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पाठ ग्यारह क्रिया का शेष भाग पढ़ा। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।